है है एलो फ्रेंज्स आज हम आपको गेटर्ट ताउनचिंब्स सौघज बढ़ने वह और एकसू डस गर्जज बढ़ने विला दिखाने वाले जो कि आपके लिए सोल के लिए बिल्कुल उपलब्ड दें सामने तो आप देख सकते हैं कुछ ऐसा हमारे विलांग देने वाल थ प्रेंट टेलेवेशन आप देखते हैं जिसके सामने आपको 30 फिट वाइड रोड मिलती है और यह सारी विलाज आपको एस्ट और वेस्ट पेसिंग मिलते हैं और जेडी अप्रूड मिलते हैं साथ में 30 फिट वाइड के रोड के साथ साथ आपको 24 इंटू 7 सेक्यूर्टी मिलती हैं कि यह गेटेट टाउंच पर रहने वाले हैं तो देख लीजिए यह जो हमारा सौगज का विला है इसकी डायमेंशन वह है अठ्रा बाय पचासी डायमेशन में तो अठ्रा का आपको बहुंख दण सिलिंग का वरक मिलता है यहां परापको साइड में एकोग स्पैस मिलता है आप वाशिंग एरिया मनारे जिसको जैसे और बाहरे को शूर एक मिलता है कि यह आज ज़ाता है आपका विल्द का ड्रॉइंग एरिया सामीं दिनागी तोफ आपको लीडी पैनल और यहां पर मिलता है आपको एल सीटर में सोफा पीछे आपको वाल पेपर कवर करके जगह है और पीछे ही तरब भी हैं पर आपको एल सीटर में सोफा मिलता है तेरी जी काफी अच्छा कासर बड़ा सार है यहां पर आपको जो है ड्रॉइंग एलिया मिल जाता है कि उपपर मिलता है आपको फॉल्स लिंग का वर्क और दिखेंगे यह रहा आपके लेडी पैनल यहां ज़दी है आपकी फाइव सीटर डाइनिंग टेबल इसको सिक्स सीटर भी बना सकते है और यहां ज़दी आपका common washroom की कपी अच्छी काई साइज आप देख सकते हैं और पूरा यहां पर आपको जो टाइस का वर्क मिलता है और जो फिटिंग्स और जो एससरीज है उससाभी आपको जैगवार की मिलती है मतलब जो ब्रेंडेड मिलती है कि यहां जलते है किचन जो कि आपके काफी स्पेचिर में आपको कीचन रहने वा लिए पुलि मॉवनल अल्टा लख्जरी में आपको जेड सकेड़ मिलता है देख है और क्यों को इनटिलेशन अ वस्ट्रेंन को फेटा क्योर्वist मिलती है कि वेंटिलेशन और सनलेट के लिए प्रॉपर आपको जो है विंडो दी गई है कि अपनी किचेन के लेफ्ट हें साड में आजाता अपना फर्स बैड रूम कि देख सकते हैं आपको डबल लगए देगा है इंट्रेट डिजाइन आपको काफी खूपसूरत है वाट्राव आपको लगए देगाई है उपपर आपको फॉल सेलिंग का वर्क मिलता है कि साथ में मिलती है आपको पीछी की तब एक बैग बालकनी के लिए याप वाशिंग एडिया आप सामनी रफ मिलता आपको एलेडी पैनल और जो अपना कॉमन वाश्रूम था उसका यहां पर से अटेज वाश्रूम भी अटेज किया गया है मनलब जो दोनों कॉमन पर से अटेज वाश्रूम है वह तो दिखिए यह रही आपकी बैग बालकनी या फिर आप इसको वाशिंग सब्सक्राइब देता आप इजली आपर अपने कपड़े सुखा सकते हैं और प्रॉपर यहां पर आपको जिस लाइट आती है कि नल भी आपको साथ में दिया गया है जैसा कि मैं आपको बताया कॉमन प्लस अटेज वाश्रूम यह हमारा है यहां जत्या आपकी सीडियां सीडिया में आपको जो है ग्रेन आड कवर्क दिया गया है साथ में स्टील की देलिंग यूज़ लगे दिया गई है और यहां जत्या है हमारा फर्स्लोर का ट्रॉइंग एरिया इक लिए कितना खूपसूरत है यहां अगर ड्रॉइंग एरिया उपर आपको जह है और सीडिंग का वर्क आप देशते हैं काफी खूपसूरत है सामनी तो आप जिसकते हैं डिजाइन अपनी और वाल पेपर का वर्क आपने सामने मिलते हैं आपको जो है दोनों बैड डूम और यहां से जाता को छपका रास्ता कि यह आपका एक्स्ट्र स्पेश चोड़ा गया है अगर आप चाहो तो इसको जाए एस सर्वेंट रूम यूज कर सकते हैं और यह आजाता है आपका सैकेंड बैड रूम देख लिए काफी खूपसूरत इंटेर डिजाइन नीचा आप दिसकते टाइल्स का वर्क वोड़न अपरे तो फॉर्स सेल सेल नेका वर्क मिलता है काफी खूपसरत सामनी तर्म मिलता है अको Led स्पैनल जो की काफी कुपसरत day will work है anta अ कर शुट त्वाष्रूम, और ड्रैसिंग रूम डेहियां है कि आपको डेशिंग रूम सामतर मिलता को अब मेरर और यहां पार मिलती है आपको वोडन बाउडरोग है या जैता को पाड़ा था आपका ट्रैच वाश्रूम बैसा आपको अच्छा अच्छा और यहां देते हैं आपकी बाकनी जैसे कि आप देखेकते हैं और यहां देते हैं आपका थर्ड एंड फाइनल बेड्रूम और बैडर्णूम के आप स्पेसे काफी फिशे से उपर आपको मिलता है वाल्ज लिंग कब डबल बैडड अटेच्ज बालकनी और सामुनी मिलता है आपको अपना कि के स्टड़ी टेवल और इस बैड्रूम के साथ भी आपको आटेच वाश्रूम मिल जाता है प्लस अटेच देख लिए नीचे आपको टाइस को दिया गया है पिटिंग्स और जो पिटिंग्स और जो एसेसरी जो सारी अपनी ब्लेंडेड दिसकी मैंने वह पताया इता साइड में आपको जो ड्रेशिंग दी गई है और ड्रेशिंग में भी आप देख सकते हैं एलेड वार करके दिया गया है और देख लिए यह आज़ती है अपनी अटेज बालकनी बालकनी का भी काफी अच्छा खास स्पेस से आप दिसकते हैं कि टफन ग्लास के यहां पर देख लिए अगे दिगई आपको सामनी तरह आपको जो विलाजी विलाज दिखते हैं जो अपने हैं टोटल दस विला हैं यहां पर जैसे में आपको पताया एक सुद दस गज और सौ बच का यह है अपनी 30 फिट वाइड रोड जो की सीधा यह अपनी जो गेटरेट कॉलर नी जीख सकते हैं